प्रिंग्स दिस इस शीपी गोयल बाक टू यू अगेंड काफी लंबे टाइम बाद में एक नई वीडियो को लेकर आ रही हूं आप लोगों के सामने दोस्तो हमारे सब के जीवन में एक ऐसा समय आता है जब हमारी हर चीज, हर कंडिशन, हर सिचुएशन हमारे against होनी लगती है हब दोब हम कह सकते हैं कि हर चीज में हमें निराशा मिल रही होती है या हमें failure मिल रही होती है, हार मिल रही होती है कितना भी बड़ा कोई इंसान हो कोई programmer हो, software engineer हो या कोई भी छोटा worker हो हर इंसान के सामने एक ऐसा time आता ही आता है कि जब आपकी life में हर एक चीज गलत हो रही हो जब आपकी life से आप frustrated हो रहे हो क्योंकि आपको वो नहीं मिल पा रहा है जो आपको चाहिए हर इंसान चाहे वो कितना भी बड़ा हो या चाहे वो कितना भी छोटा हो सब के सामने usually एक ऐसा time आता ही आता है लेकिन friends, मेरे को लगता है कि failure से जाद, sorry, success से जादा failure life में important होता है क्यों? क्योंकि जब तक आप एक बार fail नहीं होगे जब तक आपको एक बार हार नहीं मिलेगी success नहीं मिलती है या वो बहुत लग्की लोग होता है I can't say कि ऐसा सब के साथ है वो बहुत ही ज़ाद लग्की लोग होता है जिनको पहले ही अटेम्ट में success मिल जाती है बट 99% वो होते हैं जो एक बार fail failure को देखते ही देखते हैं और फिर वो success की तरफ जाते है अब हमारी history को ही देखें हमारी history में कितने बड़े-बड़े businessmen है, scientist है, legends है जो हार-हार के जीते हैं जिन्होंने कितनी बार हार face की है, कितनी बार failure face की है and finally फिर वो जीते हैं अब आपी लोग सोचिये कि अगर उन लोगों ने try करना बंद कर दिया होता, अगर उन लोगों ने efforts करने ही बंद कर लिये होते तो क्या आज वो successful होते तो क्या आज उनकी life में कोई भी सफलता आती I don't think so कि ऐसा होता example ले लिजे Henry Ford worldwide famous और साथी साथ एक bilanier जो की Ford Motor के head owner है उन्होंने Ford Motors में आने से पहले 5 और businesses किये थे लख उन्हों का favor नहीं किया पाचों के पाचों business fail हो गए पाचों के पाचों business loss में चले गए guys हम लोग होते क्या करते 5 efforts करने के बाद हार मानके बैट जाते कि हमारा नसीबी नहीं है इतना strong कि हम कोई काम करें ठीक है पाच business थे loan भी बहुत जादा चड़ गया था अब ऐसे में second failure मिल गया हमें हम क्या सोचते भईया इतना करजा पहले ही चड़ गया अब क्या करना है छोड़ो यार इसे ही उतारना है लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी उन्होंने छटा business डाला Ford Motors का और देखिए न आज वो दुनिया में famous है अपनी motor cars के लिए famous है तो अगर उन्होंने वो वाले efforts छोड़ दिये होते छटा step लिया ही नहीं होता तो क्या आज वो bilanier बनते तो क्या आज हम सब उनके बारे में discussion कर रहे होते I don't think so दूसरा example ले लो Einstein चार साल की उमर तक guys वो बोल भी नहीं पाते थे ठीक है उनको सब क्या सोचते थे कि दिमाग से कमजोर है mentally unstable है but guys आज उनी के principles आज उनी की theories का हम लोहा मानते है हम बोलते हैं कि उन से जादा अच्छा theories किसी की नहीं है Thomas Thomas Edison bulb बनाया बहुत बड़े inventor थे वो bulb बनाया था लेकिन क्या उससे पहले उन्होंने कोई efforts नहीं करे थे guys उन्होंने उससे पहले कम से कम 1000 efforts करे थे 1000 experiments करे थे और हर experiment fail हो गया था लेकिन bulb का experiment करा क्योंकि वो try करते रहे उन्होंने bulb का experiment करा success मिल गए three idiots देखा है three idiots movie में क्या था उस movie में यही तो था कि आप करते रहो महनत एक दिन जख मार के success आपके पीछे भागेगी तो guys जब तक हम efforts नहीं करेंगे जब तक हम steps नहीं लेंगे जब तक हम failure को हराएंगे नहीं we will not be able to face the taste of success हम तब तक success का taste face ही नहीं कर सकते अब आप खुद ही सोच लीजी अगर Ford जो है Ford के जो owner है अगर उन्होंने पाच बार efforts करने के बाद हार मान ली होती ठीक है Einstein ने अगर सोच लिया होता कि वो भई दिमाग से weak है छोड़ो यार मैं weak हूँ तो क्या करना है मैंने Edison ने सोचा होता कि भई एक हजार efforts कर लिए जब ये fail हो गए तो अगला क्या pass होगा अगर उन्होंने ये सब सोच लिया होता तो क्या हमारे बीच इतनी बड़ी-बड़ी inventions होती नहीं होती ना guys तो इसलिए कभी हमें हार नहीं माननी चाहिए we should never feel like हम कुछ नहीं कर सकते अरे यार चार बार होगे पाच बार होगे छटी बार तो हो सकते है हाँ वो बात है कि मकसद हो सकते है थोड़ा time ले ले लिया completion होने में लेकिन guys मकसद सब के बुरे होते है तो guys never ever feel disappointed हमेशा अच्छे से अच्छा सोचना चाहिए अब उसी के लिए मैं आपको एक कहानी सुनाती हूँ जैसे एक बार क्या होगा था एक teacher थी, class में पढ़ा रही थी तो अचानक से वो बच्चो को 100 रुपे का note अपनी pocket से निकालती है और 100 रुपे का note बच्चो को दिखा कर बोलती है कि ये क्या है तो बच्चे बोलते है 100 रुपीज का note है तो कि कि किसको चाहिए ये 100 रुपीज का note सबके सब बच्चे बोलते हैं सबके सब बच्चे hands up कर देते कि हमको चाहिए अब teacher ने क्या करा उस note को अच्छे से crush कर दिया बोलते हैं अब किसको चाहिए ये note भई 100 रुपे का note है crush कर दो या कुछ भी कर दो, चाहिए सबको सबने हाँ उपर कर दिये जैसे ही 100 रुपे का नोट, चाहे आप इसको कितना भी क्रश कर दो, कितना भी कुछ भी कर दो, इसकी कीमत नहीं घटेगी, ऐसे ही इनसान की कीमत भी कभी कम नहीं होती, वो बात अलग है कि आपको अपने आपको पहचानना होता है, once you realize yourself, आप सब चीजे अचीजे अचीव कर सकते हो, but आपको अपनी कीमत कभी भी कम नहीं समझनी चाहिए, always हमें अपनी value अच्छी समझनी चाहिए, हाती का example ले रेते है, एक बाग, एक हाती, बंधा हुआ था नधी के किनारे, यूशले आपने कहानी सुनी होगी यह वाली, नधी के किनारे बंधा हुआ था, एक आदमी सोचते हैं कितना, मलब क्या कहूं, जानवर है after all, लेकिन इतना बड़ा यह है, एक छोटा सा धक्का भी मारे का रसी टूट जाएगी, अलग हो जाएगा, he will be freedom, अब उसे हसी आई वो गया, उसके ओनर के पास, हाती के ओनर के पास जाके, क्या बोलता है, बोलता है, क जब छोटा, रसी मेंस लोहे का कुछ भी हो सकता है, तो कि जब छोटा था, तो इतनी पावरफुल नहीं था, इसने बड़ा ठ्राइ किया, लेकिन नहीं टूटी रसी, अब इसको उसी तरीके की आदत पड़ गई है, आज के टाइम पे इसको इतना पता है, कि मैं इतना मज हमारे अंदर कितनी काभिलियत है, तो यही तो चीज है, कि आपको कभी भी अपने काभिलियत को काम नहीं समझना चाहिए, ऐसा इस दुनिया में कोई नहीं है, जिसके अंदर काभिलियत नहीं है, till the moment he realizes, till the moment he feels, कि उसके अंदर काभिलियत है, तो अगर आपको एक बार यह हो जाएगा दिन आप हर वो चीज अचीव कर सकते हो जो आपको चाहिए और दूसरी चीज कभी भी हार नहीं माननी चाहिए आपको कभी भी यह feeling नहीं आनि चाहिए कि मैं अपनी life में इतना बार यह कब सब काम हो गया है मैं नहीं achieve कर पा रही हूं कुछ या नहीं कर पा रहा हूं कुछ तो मुझे हार माननी चाहिए घाइस कभी भी हमें हार नहीं माननी चाहिए दस बार, बीस बार, तीस बार efforts करो एक बार जरूर Anger चीफ होगा because God we उसी को support करता है जो कि खुत ठ्वाए करता है अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो then please hit the like button उसके अलावा subscribe कीजिएगा और bell भी रिंग कर दीजिएगा ताकि वीडियो की notification आपको मिल जाए thank you guys, thank you so much bye bye